कि अलाहिर रहा हम जाहिम ब्रेमिक्स के प्रेटफॉर्स है अधर नाम सरसुलीब है असलाम अलेकूम आज का मारा टॉपिक सेश्टिंगे फिजिक्स के एक्ससाइज के शॉप पॉस्ट पॉस्ट है बोगर की जो थियोरी है इसमें बहुत सारे अजम्शन्स है क्या उसका कोई कि डिनाय करता है जो एसकी काट्रीक्टिंग गरता है जब क्लसिकल फिजिक्स एसके मताबिछ सब्सक्राइब तो थे łा लेकट्रों की site के गर्दिश करता है तो वह Olektron's beyond radiation को खारबश करता है और अगरों को जोना स्बाब कान तो उसंधी खारबश करता रहे तो उस्सूर जबकि डियालिटी में ऐसा कोई भी फिनॉमेन देखने को नहीं मिलता बोहर की मताविब ऐसा नहीं होता बलकि जब तक इलेक्ट्रोन एक ही और्बिट में रखिश करता रहता है तक तक ना तो रिडियेशन्स खारच करता है और ना ही रिडियेशन्स को अब्सॉर्ब करता है इलेक्ट्रोन सिस तभी रिडियेशन्स को एमिट और अब्सॉर्ब करता है जब वो एक और्बिट से दूसरे और्बिट की तरफ जब करता है कि energy किस फार्म में emit और absorb होती है energy कि energy के basic packets है या packets of energy है वो photons होती है आपको बता आना चाहिए energy जब भी absorbed होती है या emit होती है वो photons की शकव में होती है जब कोई photon absorb होगा electron jump करेगा lower orbit से higher orbit की तरफ और जब तो फॉर्टों हमिट होगा, एलेक्ट्रों जम करेगा हाय वार्बिट से उलाय वार्बिट की तरफ, तो प्रेस्चन तरह आप आप आंसर रिखेंगे तो उसमें आप नहीं पर जी हाँ, बहुत की प्यूरी का जो यह वाला अधंशन है, यह एलेक्ट्रों तब नाइट स्पेक्ट्रूं करा होता है और नाइट स्पेक्ट्रम को हम एलेक्ट की इडेंटिफिकेशन के लिए मतलए हैं, पहचान के लिए कैसे स्वाह कर सकते हैं, अब जब क्लाफोंन और एडेशन को एडिट करते हैं तो उसकी हमें एक विक्टोरियल रिप्रिजनेशन य झाव मुस्तकिल वैलियो है और डिउस्टे वेल्योत वह सो होते हैं इंडिने ग्याप साथे हैं 音 feh हग सिस्ट्रों में Defusion स्पेक्ष्ट्रुम हमास पास सुथे हैं तो गनायन स्पेक्ष्ट्रों होता है चुकि हर element के लिए रड़ी का spectrum अलग लग लग आता है इसका मतलब है हर element के लिए जो spectrum बनेगा वो अलग लग बनेगा अब जो कोई ऐसे element हमारे पास मुझूद है जिसका spectrum हमें नहीं बता लिए कौन से element है उसका spectrum obtain करके अलड़ी जो अमारे पास spectrum मुझूद हो उनके साथ अब उसको compare करके तो नहीं बता जाल जाएगा यह कौन से element है सब्सक्री है हमारा कि क्या electron जो ground state में फड़ा हुआ है इसको हम 13.6 electron बोल के नटी दे सकते हैं जा इससे ज्यादा थी energy हम उसको दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं किसी भी ground state electron की ज्यादा से ज्यादा नटी माइनस 13.6 electron बोल्ड होती है अगर हम उसको प्लस 13.6 electron बोल्ड energy दे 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 तो electron free state में आ रहेगा बांच स्टेटमें नहीं ज़ेगा जब फ्री स्टेट में आ रहेगा तो वह इजी इमूव कर सकता है एक्टम के बारे लेकिन चुंगे उसको आपने पुरी पुरी 13.6 एलेक्ट्रों पोल अनर्जी दी तो कहीं अनर्जी जिलो हो देगी इसको अगर हम 13.6 एलेक्ट्रों पोल से ज्यादा अनर्जी देगे तो जो सर्कुलस अनर्जी होगी याई एक्ट्रा अनर्जी पोचेक्क फोर एक्ट्रों आप उसको 14.6 एलेक्ट्रों पोल अनर्जी देगी तो लोग वान एक्ट्रों पोल अनर्जी का एक्ट्रा आपने के अंदर बहुत सारी lines मिल ली है हमें, हाला कि hydrogen atom के पास सिर्फ एक electron होता है, इसलिके आपना है. Basically, जब कोई electron jump करता है higher orbit, loyal orbit से higher की तरफ, तो जब किसी काई electron को energy मिल ली है, इसे external source से, तो वो ground state से excited state में चला लाता है, और excited state का मतलब ज़ुरी नहीं है, कि वो first orbit से second में ही जाए, third में भी जा सकता है, fourth में भी जा सकता है, इसे higher में भी जा सकता है, तो जब वो उपर higher orbits में जाता जाएगा, जब वो वापीस आएगा तो direct to first electron, first orbit में नहीं आएगा, बलकि वापीस आते हुए, वो आपने different level से होता हुआ है, आपने पास आजाएगी, इस वज़ा से हार्डोन स्पेक्ट्रॉम के दुनाब्ज़वाई, अगर स्पेक्ट्रॉम के दुनाब्ज़वाई, अगर स्पेक्ट्रॉम कंटेंट करते हैं, उसमें बहुत सरी lines appear, तो पांच मा सुवाला है हमारा, कि जब फोर्टॉम हैमिट होता है किसी एलेक्ट्रॉम में से, तो क्या अनर्ट्री गंसर्थ जाती है, विल्कुल यह बात दुस है, क्या अनर्ट्री गंसर्थ गैती है, हालागे हम आप भी सोच रहे हैं, तो इसके नटी खारी जो होगी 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 तो इसके नटी जो होगी तो इसके नटी जो होगी तो इसके नटी तो इसके नट अब यह ग्राउंड श्रीप घरना चाहेगा जिए वोही नटकी हमिट करेगा जो इसने एक शड़न सॉप से गेम की तो हम भी कह सकते हैं कि अनटकी कर से रहती है जब फोटन हमिट्रिया फॉट्र होता है Q7.6 है A glowing gas can give only certain weakness कि जब कोई light हुए है वो चमक रही होती है उसमें से चिरफ महसूस wavelength वाली lights भी पेडियर होती है जब भी हमें को गल्ब नगर आता है तो हर गल्ब की अलागल एक wavelength होती है और जो मख्सूस wavelength है हर गल्ब पैसी wavelength नहीं हमें नगर आता है तो सबसे कम wavelength होला है तो कलड़ा है तो जब कोई gas glow कर रही है या चमक रही है तो उसमें से सिर्फ मक्सूस या certain wavelengths ही क्यों नगराती है तो हर gas different elements को पुश्च के जाए और हर elements के energy levels different होते हैं अब energy levels different है तो उसके electron जो है वो मखशूस levels पर ही jump करेंगे जो उस element के मताबब होंगे तो इसलिए हर certain case case certain favorable बारी lightly उसमें से emit होती है question number 7 है अब आदा कि excited atom से क्या होगा है या excited atom क्या होते है जब हम किसी atom को किसी external source से energy provide करते हैं तो उसको forward on को बार करते हैं तो उसके electron नॉर्मल state में नहीं रहते हैं वर्के वो नॉर्मल state से jump करके excited state की तरफ चले जाते हैं तो उस फूरादम यारी वो atom जिसको कोई external energy मिली हो वो excited atom क्यालाता है basically atom excited नहीं होता है उसके electrons excited हो जाते हैं तो नॉर्मल state से excited state की तरफ जंक करते हैं question number eight है कि क्या x-rays refract कर सकती है, diffract कर सकती है या इसके लावा polarization कर सकती है तो इसका answer है जी x-rays, diffraction, diffraction, reflection, polarization और polarization चारों के चारों phenomenon कर सकती हैं इसके reason यह है, कि यह चारों phenomenon waves में पाई जाते हैं या waves में पाई जाते हैं और x-rays basically waves ही हैं और waves की उन्हें की हो जाते हैं इसके अंदर यह चारों के चारों phenomenon यह रिफ्रेक्शन, diffraction, reflection और polarization और polarization पाई जाता है चुछी जाते हैं